आड़ी खबर के साथ शुरुआत कर रहे हैं, नायब सिंग सेनी होंगे हर्याना के नए मुख्यमंत्री थोड़ी देर में मुख्यमंत्री पर की शपत लेंगे, यानि नायब सिंग सेनी थोड़ी देर में मुख्यमंत्री पर की शपत लेंगे, हर्याना में इस बार दो डिप् तो मनुहलाल खटर की जगह पर नायब सैनी वो चहरा जिस जो हरियाना में मुख्यमंत्री के तौर पर बीजिपी सरकार के कारेकाल को आगे बढ़ाएगा हाला कि अब हरियाना में चुनाओं में ज्यादा वक्त नहीं रहा है लेकिन इससे पहले यह जो फेर बदल की गई है उ उसको दरसल 2024 में इसी वर्ष होने वारे लोगसभा चुनाओं से जूड़ कर देखा जा रहा है एक और आहम जानकर देदें आपको नायब सेनी के गाओं में जश्न का महाल है लोगों ने ढूल नगाड़े बजाकर और लड़ू बांटकर जश्न मनाया है थोड़ी जिर में सीम पर की शपत लेंगे नायब सेनी यानि नायब सेनी के नामका जैसे ही अफचारी के ऐलान विशाल ठाकूर जोड़ी के हमाई साथ हमाई से योगियर अपडेट विशाल क्या ये प्री काल्कुलेटिव था और अगर प्री काल्कुलेटिव नहीं था तो ये फेर बदल क्या माने कि 2024 को ध्यान में रखते हुए दो हजार चुबिस के तो बिधान सबाच चुनाव है उसको मदे नजर रखते हुए ये सारा कसारा फेर बदल किया गया है और सबसे बड़ी बात है कि नायब सेनी जो है वो कुरुसितर से सांसत भी है और एक गली समाच का बड़ा चेहरा भी है तो 2024 को साधने के लिए जो ह ये सारा कसारा फेर बदल किया गया है ये भी का जा रहा है कि जो पूर मुख्या मंत्री है मुनोलाल खटर जिनों ने आज इस्तीफा अपने परस से दे दिया है उनको लोगसावा चुनाव भी लड़ाया जा सकता और दूसरे कई तरह के क्यास लगाया जा रहे है लेकि जि इंडिपेंडेंट MLA थे वो अब सरकार के साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ये पूरा फेर बदल होना था तो उसमें नए मंत्री चाहे वो इंडिपेंडेंडेंट है या फिर जिस्तर से ये का जा रहा है कि JJP के कई विधायक भाजपा के संपर्क में है उनमें भी से मंत्री बनाया जा सकता है तो ये सारा का सारा 2024 को साधरी की त्यारी जो है वो भाजपा ने पूरी रणनीती के साथ की है और उसका रणनीती का आसर जो है वो कहीं न कहीं हर्याना की स्यासत में देखने को भी मिल रहा है जिसमें नया शब्त सामारो जो है वो यहां पर जो है वो किया जाएगा तो कहीं न कहीं दो हजार चोबिस ओलग्सवावा चुनावों को साधने के लिए जो है यह भाजपा ने नई रनीती बनाई है और उसी नई रनीती के तहर जो है नया मुख्यामत्री आप अच्छा मैं दो पॉइंट पर आऊंगा क्योंकि जो नई रनीती की तरफ आप इशारा कर रहे हैं उसको मैं समझे उससे पहले मैं चाहता हूँ कि थोड़े से नायब सैनी के प्रोफाइल के बारे में लोगों को जानकारी मिल पाए क्योंकि बीजेपी सप्राइज करती है और यह पहली बार नहीं है कि वहाँ पर चेहरे बदल दिया आते हैं उसका प्रतेक्ष प्रमान गुजरात में भी हमने देखा है हमने तरिपूरा में भी देखा है तो यह प्रोफाइल कैसा है जनता से कनेक्टिविटी कैसी है और बीजेपी को उसको क्या फाइदा मिल सकता है नायब सैनी के सामने आने स देखें बिलकुल 1996 से इनका राजनेती करियर जो है वो शुरू होता है संगटन में रहे है युवा संगटन में ये रहे हैं भाजबा के दमदार नेता के तौर पर इन्हें जाना जाता है आभी मौजूदा में कुरुक्षेतर से ये सांसत है भाजबा के अध्यक्ष है हर्य जाना में और पार्टी में भी मजबूत जो है वो कहीं न कहीं देखने को मिरी है और सबसे बड़ी बात है कि जब ये पिछली बार जब भाजबा सत्ता में आई थी तब ये राज्यामंत्री भी सरकार में रहे हैं तो इनकी पकट संगठन से लेकर आम लोगों में हैं और पूरी अपडेट है वो लगाता है अपने दर्शकों तक हम पहुंचाते रहेंगे क्योंकि हरेना कि